अब हम ससंजक बल और असंजक बल इनसे जुड़े हुए एक और कॉन्सेप्ट को समझते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एक ट्यूब है और उसमें ये द्रव रखा हुआ है। ट्यूब के स्थान पर आप कोई बर्तन भी ले सकते हैं जो कि पारदर्शी हो, ताकि हम इस द्रव को देख सकें। मान लीजिए हमने कोई कांच का बर्तन लिया है। अब यदि हम कांच के बर्तन के साथ पानी लेते हैं, उसके अंदर हम पानी भर रहे हैं, तो हमको ये पानी की सतह इस प्रकार से दिखाई देती है, मतलब ये नीचे की ओर धसी हुई रहती है, कर्व्ड रहती है। और ये जो इसकी ऊपरी सतह है द्रव की, जो स्वतंत्र है, उसे हम मेनिस्कस कहते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मेनिस्कस कॉन्केव है, यानी कि अवतल है, अंदर धसी हुई है। अब इस लिक्विड का इस सॉलिड के साथ, यानी इस कांच के साथ एक संपर्क बिंदु है, मतलब कॉर्नर में, मतलब हम देखेंगे जितने जगह पर भी, आ, सॉलिड के साथ ये लिक्विड टच कर रही होगी उसे हम कांटेक्ट पॉइंट कहते हैं। तो हम लोग यहाँ पर एक कांटेक्ट पॉइंट ले रहे हैं। अब इस कांटेक्ट पॉइंट से यदि हम इस लिक्विड के स्वतंत्र पृष्ठ यानी मेनिस्कस में एक टेंजेंट खींचते हैं, स्पर्श रेखा खींचते हैं, तो इस प्रकार से स्पर्श रेखा नीचे की ओर खींची जाएगी। अब ये जो एंगल यहाँ पर बन रहा है, ये इस टेंजेंट और इस सॉलिड सरफेस के साथ, इसे हम कहते हैं कांटेक्ट एंगल, क्योंकि ये किसी भी द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ की इस सॉलिड सतह के साथ कांटेक्ट को बताता है और इसीलिए उसे हम कांटेक्ट एंगल के नाम से जानते हैं। बच्चों, एंगल तो यहाँ पर दो बन सकते हैं, एक ये वाला और एक बाहर वाला। जो तो कांटेक्ट एंगल होता है वो हमेशा लिक्विड के अंदर बनता है, तो हम यहाँ पे इस एंगल को हटा देंगे और जो एंगल इस लिक्विड के अंदर बन रहा है उसे हम as a contact angle consider करेंगे। अब मान लीजिए हम कोई ऐसा लिक्विड ले रहे हैं जिसको हम इस कांच के कंटेनर पे रखे हैं और इसमें इसकी जो मेनिस्कस है वो इस तरह से है, यानी अब मेनिस्कस उभरी हुई है। और ऐसा हमने पारे के साथ देखा है, जब पारा और कांच का पेयर लिया जाता है तो उसकी सतह इस प्रकार से होती है, उभरी हुई होती है। अब यहाँ पर ये कांटेक्ट एंगल कहाँ बनेगा?
तो कांटेक्ट एंगल के कॉन्सेप्ट के अनुसार सबसे पहले तो ये कहाँ से शुरू होना चाहिए, बनेगा ये कांटेक्ट पॉइंट से और इसके स्वतंत्र पृष्ठ पर स्पर्श रेखीय होगा और बनेगा ये द्रव के अंदर। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कांटेक्ट पॉइंट लिया और इसके मेनिस्कस पे हमने एक स्पर्श रेखा खींचा जो ऊपर की ओर जाएगा। अब यहाँ पर भी दो एंगल बनेंगे, लेकिन कांटेक्ट एंगल द्रव के अंदर बनता है, तो हम ये वाले एंगल को लेंगे और ये एंगल कांटेक्ट एंगल कहलाएगा। और यदि हम ऐसा लिक्विड और सॉलिड का पेयर ले रहे हैं जिसमें हम लिक्विड को इस सॉलिड के कंटेनर में रखने पर इसकी सतह स्ट्रेट है यानी कि समतल है, उस कंडीशन में हम देखें तो इसकी सतह पर हम स्पर्श रेखा खींचेंगे, ऐसा होगा, और ये कांटेक्ट एंगल बनाएंगे पानी के अंदर तो ये 90 डिग्री का होगा। तो इस प्रकार कांटेक्ट एंगल को यदि हम परिभाषित करें, द्रव और ठोस के संपर्क बिंदु पर यदि द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ पर एक स्पर्श रेखा खींची जाए, इस स्पर्श रेखा और ठोस की सतह के साथ जो द्रव के अंदर कोण बनता है उसे हम स्पर्श कोण कांटेक्ट एंगल के नाम से जानते हैं। और ये कांटेक्ट एंगल तीन प्रकार के होते हैं। एक न्यून कोण जिसमें कांटेक्ट एंगल का मान 90 डिग्री से कम होता है, जैसे कि हमने पहले केस में देखा। और स्पर्श कोण का मान 90 से कम तब होता है जब हम ऐसे द्रव और ठोस का युग्म लें जो ठोस को गीला कर देते हो, जैसे यहाँ पर ये पानी और कांच का युग्म हमने लिया। दूसरा अधिक कोण, मतलब स्पर्श कोण का मान 90 डिग्री से अधिक होता है, और ऐसा तब होता है जब हम ऐसे द्रव और ठोस का युग्म लें जो ठोस को गीला नहीं करते, जैसे कि पारा और कांच, जैसे कि हमने इस स्थिति में लिया। और तीसरा है समकोण, यानी कि 90 डिग्री, यहाँ पे स्पर्श कोण का मान 90 डिग्री होता है और ये कोण ऐसे ठोस और द्रव के युग्म के लिए बनता है जो ठोस को परफेक्ट वेट करते हैं, मतलब ना तो बहुत अधिक गीला करेंगे और ना ही सूखा रखेंगे। और ऐसा पेयर है चांदी और पानी का। जब चांदी के ग्लास में पानी को रखा जाता है तो उसकी सतह सीधी रहती है, समतल रहती है, और यहाँ पर स्पर्श कोण का मान 90 डिग्री होता है। यदि बच्चों हम शुद्ध जल और स्वच्छ कांच लेते हैं, एकदम साफ, उस कंडीशन में कांटेक्ट एंगल 0 डिग्री होता है। पर जनरली हम जिस पानी का इस्तेमाल करते हैं वो शुद्ध नहीं होता, तो सामान्य जल और कांच के लिए कांटेक्ट एंगल 8 डिग्री का होता है।
और यदि पारा और कांच की बात करें तो इसके लिए कॉन्टैक्ट एंगल का मान 139 डिग्री होता है, जबकि सिल्वर और पानी के लिए देखें तो कॉन्टैक्ट एंगल का मान 90 डिग्री होता है। ये कॉन्टैक्ट एंगल का मान ससंजक बल और असंजक बल पर निर्भर करता है, क्योंकि हम देखते हैं यदि हम पानी और कांच की बात करें तो पानी के अणुओं के बीच में जो सहसंजक बल है और इस अणु का यानी पानी के अणु का जो इस कांच के अणु के साथ असंजक बल है, इन दोनों को कंपेयर करें तो असंजक बल का मान सहसंजक बल की तुलना में अधिक होता है, तभी तो पानी इस कांच को गीला कर देता है। तो ऐसी कंडीशन में ही कॉन्टैक्ट एंगल का मान न्यून कोण होगा। जबकि हम ऐसी स्थिति देख रहे हैं जहां पर सहसंजक बल का मान अधिक है, जैसे कि मर्क्यूरी की, की बात करें हम तो मर्क्यूरी में जो अणुओं के बीच में सहसंजक बल है उसका मान मर्क्यूरी और कांच के जो अणुओं के बीच में असंजक बल है उसके मान से अधिक होता है, इस, इसलिए तो ये मर्क्यूरी कांच को गीला नहीं कर पाता। तो ऐसी स्थिति में स्पर्श कोण का मान अधिक कोण होता है। और जब असंजक बल और सहसंजक बल दोनों का मान बराबर हो, यानी कि जो लिक्विड है उनके अणुओं के बीच में जो आपस में बल कार्य कर रहा है सहसंजक बल, और उस लिक्विड का ठोस के साथ अणुओं के बीच में जो असंजक बल कार्य कर रहा है, इन दोनों का मान बराबर होता है, उस कंडीशन में स्पर्श कोण 90 डिग्री होता है। और इस समय द्रव की स्वतंत्र सतह समतल होती है, हॉरिजॉन्टल होती है। और इसी आधार पर हम देखते हैं कि ये जो कॉन्टैक्ट एंगल है वो किन-किन कारकों पर निर्भर करता है। सबसे पहले हम देखते हैं ठोस द्रव के युग्म की प्रकृति पर। हमने देखा कि जब हम जल और कांच की नली ले रहे थे तो इसमें कॉन्टैक्ट एंगल न्यून कोण था, जबकि हम जल और चांदी की नली ले लिए, चांदी का ग्लास ले लिए, तो उस समय कॉन्टैक्ट एंगल 90 डिग्री हो गया। ऐसे ही हम अलग-अलग ठोस और द्रव का युग्म लेते जाएंगे तो कॉन्टैक्ट एंगल के मान में भी परिवर्तन होता है। नेक्स्ट है द्रव के ताप पर। यदि हम ताप को बढ़ाते हैं तो कॉन्टैक्ट एंगल का मान भी बढ़ जाता है। नली में जो द्रव के ऊपर का माध्यम है उस पर भी कॉन्टैक्ट एंगल का मान निर्भर करता है। वहाँ पर वायु है, वाष्प है या अन्य कोई माध्यम है, उसके आधार पर भी कॉन्टैक्ट एंगल का मान चेंज हो जाता है। नेक्स्ट है अशुद्धि मिलाने पर। यदि हम अशुद्धि मिला लेते हैं तो उस कंडीशन में भी कॉन्टैक्ट एंगल के मान में परिवर्तन हो जाता है। और दूसरे शब्द में यूँ भी कह सकते हैं कि जब हम कॉन्टैक्ट एंगल की बात करें तो ये SURFACE TENSION से भी जुड़ा हुआ है, यानी कि जिन कारकों पर SURFACE TENSION निर्भर करता है वही कारक कॉन्टैक्ट एंगल के मान को भी प्रभावित करते हैं।
अभी बच्चों हमने पृष्ठ तनाव के बारे में इतनी चर्चा की। अभी पृष्ठ तनाव का प्रभाव कैसा होता है यदि हम किसी भी लिक्विड को किसी ट्यूब के अंदर डालते हैं? एक्चुअली डिपेंड करता है लिक्विड और ठोस के पेयर पर भी। और जब हम किसी लिक्विड को किसी ठोस से बनी नली में डालते हैं तो वो कुछ इस प्रकार दिखाई दे सकती है। या तो उसका लेवल इस तरीके से अंदर धंसा हुआ होता है, या तो उभरा हुआ होता है, या तो समतल होता है। और मैंने बताया बच्चों, ये डिपेंड करता है आपने कौन सा ठोस लिया है और कौन सा जल, इनके पेयर पर ही निर्भर करता है। अब इस प्रकार की जो आकृति हमें दिखाई देती है, इस तरीके से मुड़ी हुई आकृति, इसे हम कहते हैं मिनिस्कस। या तो ये अवतल शेप में होगी या तो उत्तल शेप में, कॉनकेव या कॉन्वेक्स। अभी ये जो है आकृति जो गोली गोलाकार की है, इसे हम एक स्पेशल नाम से जानते हैं, इसे हम नवचंद्रक कहते हैं और इंग्लिश में मिनिस्कस। तो जब भी हम किसी लिक्विड के तल को देखें तो इस प्रकार हमको दो आकृति के मिनिस्कस मिलते हैं। अब ये दो आकृति किस प्रकार बनी, इसको समझने के लिए हमें पहले ये देखना होगा कि यहाँ पर कौन-कौन से बल कार्य करते हैं और कौन-कौन से बल कहाँ कार्य करते हैं, मतलब यहाँ पे कौन-कौन से इंटरफेस हैं। देखकर तो बच्चों हमको कुछ आ, साधारण से ही दिख रहा है ये चित्र, लेकिन इस चित्र में तीन इंटरफेस हैं। आइए इस चित्र अनुसार समझते हैं कि तीनों इंटरफेस कहाँ-कहाँ पर स्थित हैं। पहला इंटरफेस यानी कि अंतरा पृष्ठ, यह द्रव वाष्प पृष्ठ जो कि यहाँ पर स्थित है, इसे हम लिक्विड वेपर इंटरफेस कहेंगे। दूसरा है ठोस वाष्प अंतरापृष्ठ यानी कि सॉलिड वेपर इंटरफेस, ये यहाँ पर स्थित होगा। और तीसरा है ठोस द्रव अंतरापृष्ठ यानी कि सॉलिड लिक्विड अंतराफेस, सॉलिड लिक्विड इंटरफेस। और इसी आधार पर ही यहाँ पर अलग-अलग बल कार्य करते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर कौन-कौन से बल कार्य कर रहे हैं।
मान लो नली के अंदर द्रव वाष्प ठोस अंतरापृष्ठ पर कोई अणु M है, तब इस अणु पर निम्न अनुसार बल कार्य करते हैं। पहला, द्रव वाष्प अंतरापृष्ठ के कारण पृष्ठ तनाव, इसे हम टी एल वी से दर्शाएँगे। L for liquid, V for vapour और T stands for tension, surface tension. और इसे हम इस चित्र में टी एल वी से दर्शा रहे हैं। यह द्रव पृष्ठ के स्पर्श रेखीय दिशा में है। अगला बल कार्य करेगा ठोस वाष्प अंतरापृष्ठ के कारण पृष्ठ तनाव, इसे हम टी एस वी से दर्शाएँगे। S for solid, V for vapour. दीवार के समांतर द्रव से दूर कार्य करेगा, जैसा कि हम इस चित्र में देख रहे हैं।
अगला बल है ठोस द्रव अंतरापृष्ठ के कारण पृष्ठ दाब। इसे हम टी एस एल से दर्शाएँगे, S for solid, L for liquid. यह बल द्रव के समांतर द्रव की ओर कार्य करेगा। अगला बल है द्रव और ठोस के अणुओं के बीच लगने वाला असंजक बल। इसे हम एफ ए से दर्शा रहे हैं और ये नली की दीवार के लंबवत कार्य करेगा, जिसे हम इस तरीके से इस चित्र में दर्शा रहे हैं। ये जो बल है टी एल वी, यानी कि पृष्ठ तनाव जो द्रव वाष्प अंतरापृष्ठ के कारण कार्य कर रहा है, इसे दो घटकों में वियोजित किया जा सकता है। T L V cos theta नली की दीवार के समांतर कार्य करेगा और दूसरा T L V sine theta ये नली की दीवार के लंबवत कार्य करेगा। द्रव पृष्ठ के संतुलन की स्थिति में अणु M पर कार्य करने वाले समस्त बलों का परिणामी शून्य होगा। मान लो ठोस द्रव युग्म के लिए स्पर्श कोण का मान थीटा है, तब संतुलन की स्थिति में हम इस चित्र से देख सकते हैं एफ ए बराबर T L V sine theta होगा, साथ ही टी एस वी बराबर T S L plus T L V cos theta होगा, क्योंकि ये बल एक दूसरे के विपरीत हैं और इसीलिए ये संतुलन की स्थिति में बराबर होंगे। और यहाँ से हम देख सकते हैं कॉस थीटा बराबर हो जाएगा T S V minus T S L upon T L V. इसे हम समीकरण एक का नाम दे देते हैं और समीकरण एक से स्पष्ट है कि यदि T S V greater than T S L होगा, इस चित्र से हम देख सकते हैं, उस कंडीशन में कॉस थीटा का मान धनात्मक होगा। इस स्थिति में थीटा का मान 0 से 90 के बीच होगा, अर्थात न्यून कोण होगा, यानी कि एक्यूट एंगल होगा। ऐसी स्थिति में द्रव के अणु ठोस पृष्ठ के अनुदिश ऊपर की ओर आकर्षित हो जाते हैं, अतः द्रव का मेनिस्कस अवतल हो जाता है। कांच की नली में जल का मेनिस्कस इसी प्रकार अवतल होता है। अब अगली स्थिति देखते हैं, यदि टी एस वी का मान टी एस एल से कम हो, इस चित्र में हम देख सकते हैं, तो कॉस थीटा ऋणात्मक होगा। इस स्थिति में थीटा का मान 90 डिग्री से 180 के बीच होगा, अर्थात अधिक कोण होगा, ऑब्ट्यूस एंगल होगा। ऐसी स्थिति में द्रव के अणु ठोस के पृष्ठ के अनुदिश नीचे की ओर आकर्षित हो जाते हैं और द्रव का मेनिस्कस उत्तल हो जाता है। कांच की नली में पारे का पृष्ठ इसी प्रकार होता है।
अब अगली स्थिति देखते हैं। यदि TSV का मान TSL के बराबर हो तो cos theta बराबर जीरो होगा। इस स्थिति में थीटा का मान शून्य होगा, अतः द्रव का मेनिस्कस समतल होगा। चांदी की नली में जल का तल ऐसे ही समतल होता है।
अब हम तीन अलग-अलग टेस्ट ट्यूब लिए हैं और उसमें द्रव फील्ड है और एक में मेनिस्कस आप देख रहे हैं इस प्रकार अवतल है, एक में उत्तल है और एक में समतल है। अब इसमें दाब अधिक के कितना होगा, आइए इसे देखते हैं।
पहले टेस्ट ट्यूब में हम देखते हैं, यदि द्रव का मेनिस्कस अवतल है तो अणु M पर पृष्ठ तनाव के कारण पृष्ठ के लंबवत एक नेट बल ऊपर की ओर कार्य करेगा और यह अणु संतुलन में उसी स्थिति में रह पाएगा जबकि पृष्ठ के बाहर अर्थात अवतल भाग की ओर दाब अधिक होगा। और हम चित्र में देख सकते हैं इस अणु को बैलेंस करने के लिए इस अणु पर लगने वाला पृष्ठ तनाव के कारण बल ऊपर है तो दाब नीचे की ओर कार्य करेगा। लेकिन हम टेस्ट ट्यूब में दूसरी स्थिति देखते हैं, यदि द्रव का मेनिस्कस उत्तल है तो अणु M पर पृष्ठ तनाव के कारण एक नेट बल लंबवत अंदर की ओर कार्य करेगा, जैसे कि इस चित्र में हम देख रहे हैं। यह अणु संतुलन में उसी स्थिति में रहेगा जब उस पृष्ठ से द्रव की ओर अर्थात यहाँ चित्र अनुसार देखें अवतल भाग की ओर दाब अधिक होगा, मतलब नीचे से लगने वाला दाब यदि अधिक हुआ तभी ये बैलेंस्ड होगा, वरना ये अणु नीचे की ओर आने का प्रयास करेगा। अब अगली स्थिति देखते हैं, यदि द्रव का मेनिस्कस समतल है तो अणु M पर पृष्ठ तनाव के कारण पृष्ठ से बाहर या अंदर की ओर पृष्ठ के लंबवत नेट बल शून्य होगा, जैसे कि हम इस चित्र में देख रहे हैं। अतः द्रव पृष्ठ के बाहर और अंदर दाब एक समान होगा। और इसी प्रकार हम कह सकते हैं यदि द्रव का पृष्ठ गोलीय है तो उसके पृष्ठ के संतुलन अवस्था में द्रव पृष्ठ के अवतल भाग की ओर का दाब उत्तल भाग की ओर के दाब से अधिक होता है और यह दाब अंतर द्रव के पृष्ठ तनाव और पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या पर निर्भर करता है।
तो अब हम तरल के यांत्रिक गुणों की चर्चा करते हुए अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हमने शुरुआत से ही बूंद को चर्चा में लिया था। यदि हम बूंद को देखें तो ये गोलाकार होती है, क्योंकि इसकी जो ऊपरी सतह होती है, स्वतंत्र पृष्ठ होती है, वो हमेशा तनाव में होती है और इसी के कारण बूंद गोलाकार रूप में होती है।
पर यदि इसके स्वतंत्र पृष्ठ पर तनाव है तो ये तनाव इस पृष्ठ के सारे अणुओं को अंदर की ओर खींचने का प्रयास करेगा। साथ ही हम देखें तो वायुमंडल में ऊपर दाब है, उस दाब के कारण भी ये बूंद सिकुड़ने का प्रयास करेगी, लेकिन फिर भी ये बूंद फैलती है क्योंकि इस बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब होता है। मतलब जब बूंद को हम जिस शेप में देख रहे हैं एक्चुअली वो उसका एक्चुअल शेप नहीं होता। जब बूंद का फॉर्मेशन होता है वो उससे और छोटी होती है और इसके अंदर जो दाब है, अतिरिक्त दाब, एक्सेस प्रेशर, उसके कारण ही बूंद का आकार थोड़ा सा बढ़ जाता है। पर यह परिवर्तन बहुत अधिक नहीं होता, पर फिर भी एक्सेस प्रेशर के कारण बूंद के आकार में परिवर्तन होता है। तो आइए देखते हैं इस एक्सेस प्रेशर का सूत्र क्या है। एक्चुअली बच्चों ये जो टॉपिक है वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं कि बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब की गणना कीजिए, या फिर इस पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस पर आधारित तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता ही है। तो चलिए बच्चों इसका डेरिवेशन करेंगे, पर इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो इसके डेरिवेशन को आगे बढ़ाने के लिए हम एक बूंद को कंसिडर करते हैं। इसका आकार गोलाकार होगा, मान लीजिए इसकी त्रिज्या आर है और इस बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब P है। हमने यहाँ पर अतिरिक्त दाब शब्द यूज किया है, वो इसलिए क्योंकि वायुमंडलीय दाब के कारण भी इस बूंद पर, अ, दबाव पड़ेगा, बल लगेगा और ये सिकुड़ना चाहिए, लेकिन ये बूंद फैल रही है। मतलब यहाँ पर जो इस बूंद के अंदर दाब है वो वायुमंडलीय दाब की तुलना में अधिक है। अगर दोनों बराबर होते तो बूंद का आकार वही रहता, पर इसके अंदर जो दाब है वो वायुमंडलीय दाब की तुलना में अधिक है और इसी के कारण ही ये बूंद फैल रही है, और इसलिए हम इस दाब को अतिरिक्त दाब के नाम से जानते हैं, एक्सेस प्रेशर कह के पुकारते हैं। अब इस एक्सेस प्रेशर को हमने पी लिया है। अब इसी एक्सेस प्रेशर के कारण इस बूंद के अंदर सभी कणों में लंबवत डायरेक्शन में बाहर की ओर बल कार्य करेगा और यह बल इस बूंद के आकार में परिवर्तन करेगा। मान लीजिए इसकी त्रिज्या आर थी और इस एक्सेस प्रेशर के कारण इसकी त्रिज्या में परिवर्तन हुआ डेल्टा आर, मतलब अब जो नया बूंद बनेगा उसकी त्रिज्या होगी आर प्लस डेल्टा आर, और ये नए बूंद का फॉर्मेशन इस एक्सेस प्रेशर के कारण ही हुआ है। तो सबसे पहले हम इस बूंद में इस दाब के कारण किए गए कार्य की कैलकुलेशन करते हैं। हम जानते हैं कार्य बराबर होता है बल इंटू दूरी, और एक और फॉर्मूला हमें मालूम है, दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल। तो यहाँ से बल बराबर हो जाएगा दाब इंटू क्षेत्रफल। यहाँ पर मान लिख देते हैं, कार्य को हमने W से रिप्रेजेंट किया तो W बराबर होगा दाब इंटू क्षेत्रफल इंटू दूरी। अब दाब तो हमने P से दर्शाया है, क्षेत्रफल ये गोलाकार है और गोलाकार का क्षेत्रफल यानी पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर, तो हम फोर पाई आर स्क्वायर लिखेंगे। और दूरी मतलब पहले आर त्रिज्या का गोला था, अब इसमें एक्सपेंशन हुआ, कितना एक्सपेंशन हुआ, डेल्टा आर, इसलिए इस दूरी को हम लिखेंगे डेल्टा आर। अतिरिक्त दाब के द्वारा किए गए कार्य को बताएगा, यानी हम लिखेंगे W बराबर P four pi R square delta R. अब हमें इस बूंद के क्षेत्रफल में वृद्धि को ज्ञात करना है, क्योंकि बूंद का आकार बढ़ेगा तो उसके क्षेत्रफल में भी वृद्धि होगी। तो इसका ओरिजिनल क्षेत्रफल मतलब प्रारंभिक क्षेत्रफल था फोर पाई आर स्क्वायर, लेकिन बूंद के फैलने के बाद इसकी त्रिज्या में परिवर्तन हुआ और इस बूंद का क्षेत्रफल होगा four pi R plus delta R का स्क्वायर। और ये जो क्षेत्रफल में परिवर्तन हुआ है इसे हम डेल्टा ए से दर्शाएंगे और ये परिवर्तन को ज्ञात करने के लिए हम इस प्रारंभिक क्षेत्रफल को अंतिम क्षेत्रफल से घटा देंगे। तो इस प्रकार क्षेत्रफल में परिवर्तन होगा, डेल्टा ए बराबर four pi R plus delta R का square minus four pi R square. अब यहाँ पर हम a plus B whole square का फॉर्मूला लगाएंगे। A plus B whole square होता है A square plus B square plus two A B, और यहाँ पे आर प्लस डेल्टा आर का होल स्क्वायर है। तो इसी की अकॉर्डिंगली हम लोग इस फॉर्मूले के साथ साथ r plus delta R whole square को एक्सपेंड करेंगे। तो डेल्टा ए बराबर होगा फोर पाई, ब्रैकेट के अंदर हम लिखेंगे R square plus two R delta R plus delta R का स्क्वायर। ब्रैकेट हम लगाते जाएंगे बच्चों, क्योंकि यहाँ पे माइनस का साइन भी आगे है, तो माइनस प्लस में कोई गलती ना हो जाए इसके लिए हम ब्रैकेट लगाकर ही इस प्रश्न को आगे हल करेंगे। फिर लिखेंगे minus four pi R square. अब हम ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो ये फोर पाई अंदर के सारे टर्म से गुणा हो जाएगा। तो हम लिखेंगे डेल्टा ए बराबर four pi R square plus eight pi R delta R plus four pi delta R square minus four pi R square. अब यहाँ से four pi R square, four pi R square cancel हो जाएंगे, तो डेल्टा ए बराबर होगा eight pi R delta R plus four pi delta R का होल स्क्वायर। अब ये जो डेल्टा आर है इसका मान बहुत ही कम है कि जो परिवर्तन होता है वो बहुत ही कम होता है, या यूं कहें तो हम इसको खुली आंखों से समझ भी नहीं पाते हैं। तो डेल्टा आर का मान यदि कम होगा तो उसका वर्ग करेंगे तो ये मान और भी कम होगा। इसलिए यहाँ पर जो सेकेंड टर्म दिख रहा है जिसमें हमने डेल्टा आर का स्क्वायर किया है, इसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं क्योंकि ये बहुत ही छोटी राशि है। तो डेल्टा ए का मान होगा eight pi R delta R. और इससे पहले जब हम पृष्ठ तनाव की चर्चा कर रहे थे तो हमने एक और सूत्र ज्ञात किया था, मतलब कार्य बराबर पृष्ठ तनाव इंटू क्षेत्रफल में वृद्धि। इसी सूत्र का इस्तेमाल करेंगे।
तो हम लिख सकते हैं W बराबर T into delta A, जहाँ T पृष्ठ तनाव है। अब W का मान हम यहाँ पर लिखेंगे, ये P four pi R square delta R equal to T, delta A का मान भी हमने निकाला तो होगा eight pi R delta R. अब दोनों पक्षों से जो जो चीज़ कॉमन है उसको हम लोग सिंप्लीफाई कर देते हैं, काट देते हैं, तो हमें मिलेगा P बराबर टू टी अपॉन आर. और ये फॉर्मूला किसी भी बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब के समीकरण को दर्शाता है। और इस फॉर्मूले की व्युत्पत्ति करने के बाद चलिए इस पर आधारित हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं, जिससे कि ये टॉपिक हमें और भी अच्छे से क्लियर हो जाए।
पारे की एक बूंद की त्रिज्या 6 मिलीमीटर है। यदि पारे का पृष्ठ तनाव वो 0.465 न्यूटन प्रति मीटर हो तो पारे की बूंद के अंदर दाब की गणना कीजिए। वायुमंडलीय दाब 1.01 point zero one into ten to the power five pascal है। इस प्रश्न में दिया गया है आर बराबर 6 मिलीमीटर, यानी कि 6 into ten to the power minus three metre और पृष्ठ तनाव टी बराबर 0.465 न्यूटन अपॉन मीटर। और सूत्र अनुसार हम देखें तो P equal to होगा 2T upon R. यहाँ पर पारे की बूंद है, यानी कि इसका केवल एक ही स्वतंत्र पृष्ठ होगा, इसलिए हमने सूत्र अनुसार लिखा है 2T upon are. अब यहाँ पर सारे मान लिख देते हैं तो ये होगा two into zero point four six five upon six into ten to power minus three और सॉल्व करने पर हमें मिलेगा 155 पास्कल। अब हमें पारे के बूंद के अंदर दाब कैलकुलेट करना है, तो पारे के बूंद पर दो दाब कार्य कर रहे हैं। पहला तो वायुमंडलीय दाब, ये तो हर वस्तु पर कार्य करता है क्योंकि वायुमंडल में जो एयर है उसके कारण हमेशा प्रेशर बना ही रहता है और इसे ही हम वायुमंडलीय दाब कहते हैं। और प्रश्न अनुसार 1.01 point zero one into ten to power five pascal है। इसके अलावा इस बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब भी है, तो हम इन दोनों को प्लस करेंगे और लिखेंगे प्लस 155। और इस समीकरण को हम और सरल करते हैं ताकि हम इसे ऐड कर सकें, क्योंकि 1.01 10 टू द पावर 5 के टर्म्स में दिया गया है और यहाँ पर 155 है। इन दोनों को हम डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते, इसलिए हम जो सेकेंड टर्म है 155 उसको भी 10 टू द पावर 5 के टर्म्स में लिखेंगे ताकि इन दोनों को ऐड किया जा सके। तो 155 को हम लिख सकते हैं 0.00155 into ten to the power five और अब इन दोनों को प्लस किया जा सकता है। अब प्लस करने पर हमें मिलेगा 1.01155 into ten to the power five pascal.